नॉर्मल बर्फ़ी तो आप खाते हो, हमेशा ही खाते हो, लेकिन अगर आप जो है डाइटिंग वगैरह करते हो और मेरी तरह मीठा खाने से कतराते हो बट आपको मीठा पसंद है तो ये रेसिपी आपके लिए है। तो यहाँ पे चाहिए हमें बादाम। तो बादाम आप ले लीजिए जितना आपको ज़रूरत हो और जितना आप बनाना चाहते हो। तो मैंने यहाँ लिए हैं डेढ़ कटोरी बादाम, या कह लीजिए छोटी साइज़ की थोड़ी सी कटोरी आप कहते हैं तो दो कटोरी के लगभग ये बादाम हैं। तो अब बादाम को हमें बॉयल करना है। तो पानी ले लिया है एक भगोने में, इसमें डाल दिए हैं बादाम और आंच को कर देंगे मीडियम, हाई नहीं करेंगे, लो नहीं करेंगे, मीडियम रखेंगे। मीडियम आंच में ये दस मिनट में उबाल पर आ जाएंगे। जैसे ही इस तरीके का उबाल आ जाए तो बस एक मिनट के लिए उबलने दीजिए और उसके बाद में गैस की आंच को बंद कर दीजिए। आप चाहें तो पाँच मिनट तक इसी तरीके इन्हें पानी में पड़ा रहने दें इस तरीके से, और गैस की आंच को बंद करेंगे। अब हम इसे छान लेंगे और थोड़ा पानी डाल करके इन्हें धो लेंगे। और अब क्या करना है, इन्हें हमें छीलना है। तो आइए छीलने की आपको ट्रिक बता देती हूँ। हाथ से भी छील सकते हो। एक कपड़ा लेना है इस तरीके का, जितना छोटा बड़ा कपड़ा हो थोड़े थोड़े बादाम डालो इसमें, हाथ से बस दो तीन बारी मसल दो, देखिए अपने आप ही इनका छिलका उतर जाता है। छिलका उतारने की ये ट्रिक आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने कितना हल्का सा ये अभी मसला है इसे, साथ ही मेरा जो कट कपड़ा है वो भी छोटा है। अगर आप बड़ा कट कपड़ा लेंगे और उसमें आप थोड़े थोड़े बादाम लेंगे तो जगह ज़्यादा होगी, ढीला ढीला करके उसे अच्छे से मसल दीजिए। हाथ से भी ये बड़ी आसानी से निकल आते हैं, बस आप हाथ में लीजिए, थोड़ा सा उन्हें दबाइए आगे की तरफ को छिलके को पकड़ते हुए, और ये अपने आप ही छिलके से बाहर हो जाते हैं। वैसे तो ये मसलने वाला तरीका सबसे अच्छा है, आप इसे अच्छे से मसल लोगे ना तो आपके एक बार में ही तीस से चालीस बादाम छिले हुए निकल जाएंगे। बस आप उनको इस तरीके से उठा लीजिए, सारे बादाम को ऐसे ही आपने छील लेना है और अच्छे पानी से धो लेना है। इसके बाद हम जार लेंगे मिक्सी का, बड़े वाला मैंने जो बीच का जार होता है वो ले लिया है ग्राइंडर, और अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके अच्छे से पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस जितना ज़रूरत हो उतना ही डालेंगे। हमने बादाम के जो ये पेस्ट है इसे तैयार कर लिया है। अब हम डाल लेंगे इसे कढ़ाई में। तो कढ़ाई में हमने बादाम पेस्ट डाल लिया है। अच्छा, अगर आप काजू की बर्फ़ी बनाना चाहते हो ना तो बस आप काजू को भी इसी तरीके से बना सकते हो काजू की बर्फ़ी को। बस उसके लिए आपको काजू को उबालने की ज़रूरत नहीं है, आप काजू को पानी में भिगो दीजिए एक दो घंटे के लिए और फिर पीस लीजिए। अब यहाँ हमने डाल दी है दो कटोरी काजू पेस्ट के लिए डेढ़ कटोरी शक्कर डालनी है। पिसी हुई शक्कर ली है मैंने यहाँ पे, बूरा है अगर आपके पास दानादार शक्कर है तो आप उसे मिक्सी में पीस सकते हो। पीसी शक्कर से इस मिठाई को बनाना काफ़ी आसान है और जो है जल्दी भी हो जाता है, चाशनी वगैरह का झंझट नहीं रहता है। लेकिन अगर आपके पास में पिसी शक्कर नहीं है, पीस नहीं सकते तो आप दानादार शक्कर ले लो और डेढ़ कटोरी या एक कटोरी के लगभग आप दाने वाली शक्कर ले लो, उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके उसे पिघला लो, उसके बाद में इस पेस्ट को डाल लो। फिर आप इसे लो मीडियम फ्लेम पर बराबर चलाते हुए पकाइए। अभी तो देख रहे होंगे आप कि ये चम्मच में भी बहुत सारी लिपटी हुई है ये मिश्रण और जो है कढ़ाई में भी धीरे धीरे जैसे ये पकता जाएगा ये छोड़ता जाएगा। अब यहाँ पर हमने थोड़ा घी डाला हुआ है और घी डाल के इसे अच्छे से चलाते रहना है। बस आंच को आप मीडियम कर लेना। बस आपको ये ध्यान देना है कि शक्कर बहुत कम ना हो। हाँ, अगर आप बहुत कम खाना चाहते हैं, मैंने इसमें बहुत कम शक्कर डाली हुई है, ये बिल्कुल खाने पे आपको बहुत ही बहुत ही कम मीठी लगने वाली है जब मैंने बनाई, क्योंकि मुझे इसी तरीके की पसंद थी और मुझे ज़्यादा शक्कर नहीं डालनी थी, थोड़ा वेट वगैरह की वजह से। तो देखिए जैसे ही आप इसे पकाते जाओगे पकाते जाओगे ये कढ़ाई छोड़ देगी। तो अभी जैसे ये थोड़ी सी गीली लग रही है तो हम इसे इस तरीके से नीचे उतार करके भी बराबर अभी चलाएंगे। अगर आपको लग रहा है कि ये अभी थोड़ी गीली है तो आप थोड़ा सा इसे लो मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और पका सकते हो। तो जब वैसे जैसे ही थोड़ी ये हार्ड हो जाएगी और कढ़ाई छोड़ देती है, जैसे पक जाता है हमारा बादाम का मिश्रण और चीनी का पानी जब सूख जाता है तो ये कुछ इस तरीके की हो गई है। जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी वैसे वैसे ये हार्ड होती जाएगी। आप कोई भी थाली उल्टी कर लीजिए या कोई भी आप बटर पेपर ले सकते हो, थोड़ी देर आप इसे बटर पेपर में मसल सकते हो। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इस तरीके की कढ़ाई ले लो और इस कढ़ाई में आप इसे थोड़ी देर मसलते रहो जब तक कि ये अच्छे से ठंडी ना हो जाए। ये बिल्कुल एक डो की तरह हो जाती है, इसमें कोई फटने कटने का चांस नहीं रहता कि ये फटेगी। बिल्कुल अच्छे से आटे जैसी बिल्कुल हो जाती है, इसमें कोई दरार नहीं पड़ेगी। अब इसे इस तरीके से करके आप हल्के हाथों से अच्छे से बेल भी सकते हो। तो वैसे तो बेल कर ही बनाएंगे हम इसे, पतले पतले पीसेस आप निकाल सकते हो इसके। तो मैंने दूसरे सरफेस में इसे ले लिया है और अब इस तरीके से हम जितना मोटा पतला आप पीसेस करना चाहते हो उतना आप इसको बेल लो। सरफेस में आप थोड़ा सा अगर बटर लगा लेंगे या घी लगा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस तरीके से अब इसे हम चौकोर शेप दे देंगे जिससे कि हमारे जो मिठाई के टुकड़े हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें मिल सकें। यानी कि अगर किनारे क्लीन नहीं होते हैं तो फिर कटिंग बहुत सारी निकल जाती है। सिल्वर का इसमें हम ये वर्क लगाएंगे यहाँ पे इस तरीके से। सिल्वर वर्क नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सिंपल ऐसे भी काट सकते हो। बस ये दिखने में थोड़ी अच्छी लगने लगी है आप लोगों को वीडियो में दिखाने के लिए, इसलिए मैंने भी यहाँ पे लगा दिया है। और जब ये ठंडी हो जाए पूरी तरीके से तभी आप इसके पीसेस काटना। खाने में इतनी स्वादिष्ट है, मुंह में डालते ही घुल जाती है ये।